आज से हम अपने सिलेबस का एक नया टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं, दैट इज़ हजार्डस वेस्ट। यहाँ पर हजार्डस का मतलब होता है खतरनाक और वेस्ट का मतलब होता है कचरा। तो क्या होता है खतरनाक कचरा, ये समझते हैं। साथ ही हम देखेंगे क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं हजार्डस वेस्ट के, हजार्डस वेस्ट का क्लासिफिकेशन कैसे किया गया है, किन क्लासेस में डिवाइड किया गया है हजार्डस वेस्ट को, सोर्सेज क्या हैं हजार्डस वेस्ट के, कहाँ से जनरेट होता है हजार्डस वेस्ट, और जब हम waste management कर रहे होंगे तो उस वक्त हजार्डस वेस्ट को कैसे कलेक्ट किया जाता है, कैसे स्टोर किया जाता है, इन सारी बातों को आगे डिस्कस करते हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम प्रणव है और आप सभी का स्वागत है easy notes पर। सबसे पहले समझते हैं कि क्या होता है हजार्डस वेस्ट। तो हजार्डस वेस्ट एक ऐसा वेस्ट है जो डेंजरस है और कैपेबल है ह्यूमन हेल्थ और इन्वायरमेंट को हार्म पहुंचाने में। कब? जब उसे ठीक से ट्रीट ना किया जाए, ठीक से सॉर्ट ना किया जाए, मतलब ठीक से सेग्रीगेट ना किया जाए और प्रॉपरली ट्रांसपोर्ट ना किया जाए तब। और ऐसे वेस्ट कंट्रीब्यूट करते हैं इंक्रीज इन मॉर्टेलिटी, मतलब मृत्यु दर में वृद्धि होती है ऐसे वेस्ट के कारण, या फिर ऐसे वेस्ट काउज कर सकते हैं सीरियस इरिवर्सिबल इलनेस, मतलब ऐसी बीमारियां उत्पन्न हो सकती हैं जिनका इलाज हमारे पास उपलब्ध नहीं है। और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ऐसे वेस्ट होते हैं नॉन डिग्रेडेबल, मतलब कि ये खुद ब खुद डिग्रेड नहीं होते हैं, या फिर ये परसिस्टेंट इन नेचर रहेंगे, मतलब हमेशा नेचर में रहने वाले हैं अगर इन्हें ट्रीट ना किया जाए तब। साथ ही ऐसे वेस्ट बायोलॉजिकली मैग्नीफाइड हो सकते हैं, मतलब कि अपने कॉन्सेंट्रेशन को इंक्रीज कर सकते हैं जैसे जैसे वो फूड चेन में एक स्टेप से दूसरे स्टेप पे जाएंगे। साथ ही ऐसे वेस्ट बहुत ही लो कंसंट्रेशन पर भी हाईली टॉक्सिक होते हैं और लीथल होते हैं, मतलब कि ऐसे वेस्ट की कम मात्रा कंज्यूम करने पर भी हमारे लिए वो टॉक्सिक हो सकता है और लीथल हो सकता है, हमारी मृत्यु का कारण बन सकता है। और हजार्डस वेस्ट जनरेशन के बहुत सारे सोर्सेज हो सकते हैं। इंडस्ट्रियल मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस के दौरान जनरेट हो सकता है, बैटरीज से हजार्डस वेस्ट जनरेट हो सकता है, और हजार्डस वेस्ट किसी भी फॉर्म में हो सकता है, लिक्विड हो सकता है, सॉलिड हो सकता है, गैस हो सकता है, या फिर स्लज हो सकता है। स्लज हो गया लिक्विड और सॉलिड का एक मिक्सचर फॉर्म, तो उसे हम स्लज कहते हैं। अब देखते हैं कि हजार्डस वेस्ट को कैसे कैरेक्टराइज किया गया है, वो क्या कैरेक्टर्स हैं जिनसे हम हजार्डस वेस्ट को आइडेंटिफाई कर पाते हैं कि ये हजार्डस वेस्ट है और ये नॉन हजार्डस वेस्ट है। तो फर्स्ट कैरेक्टर है दैट इज इग्नाइटेबिलिटी, मतलब कि ज्वलनशीलता। तो कोई भी वेस्ट जिसका फ्लैश पॉइंट 60 डिग्री से कम होगा वो हाईली इग्नाइटेबल होगा और उसे हम लोग as an hazardous waste consider करेंगे। फ्लैश पॉइंट क्या होता है? तो वो टेम्परेचर जहाँ से कोई भी मटेरियल या सब्सटेंस जलना स्टार्ट कर देता है। जैसे अगर हम लोग लकड़ी को जलाते हैं तो अचानक से जलना शुरू नहीं कर देता है, वो एक टेम्परेचर गेन करता है एक टाइम में और उसके बाद जलना स्टार्ट कर देता है। तो वो जो पॉइंट है उसे हम लोग कहेंगे एज एन फ्लैश पॉइंट। और वैसे वेस्ट जो स्टैंडर्ड टेम्परेचर और प्रेशर में भी फ्रिक्शन के थ्रू फायर कैच कर सकते हैं उसे भी हम लोग as an hazardous waste consider करेंगे। और कुछ ऐसे वेस्ट भी होते हैं जो मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर सकते हैं एटमॉस्फेयर से और स्पॉन्टेनियस केमिकल चेंज में इन्वॉल्व हो सकते हैं। तो जब भी केमिकल चेंज होगा, जब भी केमिकल रिएक्शन होगा, तो वहाँ से कुछ ना कुछ एनर्जी निकलेगा या वो एनर्जी लेगा। तो वैसा वेस्ट जो स्पॉन्टेनियस केमिकल चेंज में इन्वॉल्व होगा उसे भी हम लोग as an hazardous waste consider करेंगे। और जब ऐसे वेस्ट को जलाया जाता है, मतलब जब बर्न किया जाता है ऐसे वेस्ट को, तो वो ऐसे विगोरसली और परसिस्टेंटली जलते हैं कि हजार्ड क्रिएट किया जा सकता है। मतलब कि ऐसे जोरदार तरीके से और लगातार जलते हैं, मतलब जब तक फ्यूल पूरा कंज्यूम नहीं हो जाएगा तब तक वो जलता रहेगा, तो जिससे हजार्ड क्रिएट होता है। और इसमें हो सकता है इग्नाइटेबल कंप्रेस्ड गैस जैसे एलपीजी और कुछ ऑक्सीडाइजर्स हो सकते हैं। ऑक्सीडाइजर्स हेल्प करते हैं कंबंसन में। देखो कंबंसन के लिए हम लोग को तीन चीज़ की आवश्यकता होती है। सबसे पहले तो हम लोग को फ्यूल की आवश्यकता होगी, सेकंड होगा टेम्परेचर की, और थर्ड होगा ऑक्सीडाइजर। जनरली जो ऑक्सीडाइजर है वो O2 use होता है, बट कुछ ऐसे एलिमेंट्स भी हैं, कुछ ऐसे मटेरियल्स भी हैं एज एन ऑक्सीडाइजर काम करते हैं, जैसे थिनर हो गया, उसके बाद ऑयल बेस्ड पेंट हो गया, ये सब भी एज एन ऑक्सीडाइजर काम में लाए जा सकते हैं। तो ऐसे जो वेस्ट होंगे उन्हें हम कंसीडर करेंगे as an hazardous waste. Second है कोरोसिविटी। तो वैसा वेस्ट जिसका पीएच दो से कम होगा और 12.5 से ज़्यादा होगा उसे हम लोग as an hazardous waste consider करेंगे। देखो पीएच वैल्यू होता है वन से 14 तक, सेवन न्यूट्रल होता है और सेवन से जितना हम लोग कम जाते जाते हैं एसिडिक वैल्यू इंक्रीज होते जाता है, और सेवन से हम लोग जैसे जितना ज़्यादा जाएंगे मतलब एट नाइन टेन, वहाँ पर बेसिक वैल्यू इंक्रीज होते जाता है। तो टू से जब हम कम जाएंगे तो बहुत ज़्यादा वहाँ पे क्या हो जाएगा, एसिडिक वैल्यू बहुत ज़्यादा हो जाएगा, और 12.5 से ऊपर जाएंगे तो वो बेसिक वैल्यू बहुत ज़्यादा होगा। तो ऐसा वेस्ट क्या करेगा, मेटल को कोरोड करेगा, तो उसे हम लोग as an hazardous waste consider करेंगे। और साथ ही वैसा वेस्ट जो स्टील को कोरोड कर सकता है 0.25 इंच तक एक साल में 55 डिग्री टेम्परेचर में, उसे भी हम as an hazardous waste consider करेंगे। नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स है रिएक्टिविटी, मतलब कि जो भी सब्सटेंस वेस्ट में है वो किसी दूसरे सब्सटेंस या मटेरियल के साथ कैसे रिएक्ट करता है। तो कुछ सब्सटेंस वाटर जैसे कॉमन और यूनिवर्सली अवेलेबल सब्सटेंस के साथ भी बहुत ही वायलेंटली रिएक्ट करते हैं, और ना सिर्फ वायलेंटली रिएक्ट करते हैं बल्कि जब उन्हें वाटर में एक्सपोज किया जाता है तो वे टॉक्सिक गैसेस, वेपर और फ्यूम क्रिएट करते हैं जो कि हजार्ड क्रिएट करता है। और कुछ साइनाइड और सल्फाइड बियरिंग वेस्ट को जब एक्सपोज किया जाता है नॉर्मल पीएच कंडीशन, मतलब टू और 12.5 के बीच में, तो वे नॉर्मल पीएच कंडीशन में भी टॉक्सिक गैसेस, वेपर और फ्यूम क्रिएट करते हैं। और ऐसे वेस्ट कैपेबल होते हैं डेटोनेशन या फिर कह सकते हो एक्सप्लोसिव रिएक्शन की, मतलब एक्सप्लोजन हो सकता है ऐसे वेस्ट के कारण अंडर नॉर्मल प्रेशर और टेम्परेचर। और जहाँ पर भी एक्सप्लोजन होगा, जहाँ पर भी धमाका होगा, वो एक तरह से हजार्ड क्रिएट करेगा। नेक्स्ट है टॉक्सिसिटी। टॉक्सिसिटी में वैसे सब्सटेंस या मिक्सचर इंक्लूडेड होते हैं, वे जब लिविंग ऑर्गेनिज्म के कांटेक्ट में आते हैं तो उन्हें डैमेज पहुंचा सकते हैं। देखो, टॉक्सिसिटी डिपेंडेंट होता है कि कितना डोज कंज्यूम किया जा रहा है। अगर हम वाटर को भी ज़्यादा क्वांटिटी में कंज्यूम कर लेंगे तो वाटर भी हमारे लिए टॉक्सिक हो सकता है। वहीं अगर पॉइजन जैसे टॉक्सिक सब्सटेंस को भी हम अगर बहुत लो क्वांटिटी में कंज्यूम करते हैं तो उसका हमारे बॉडी पर कोई विशेष असर देखने को नहीं मिलेगा। तो यहाँ से तो एक बात समझ में आती है, किसी चीज़ की टॉक्सिसिटी कितना हम उसका डोज कंज्यूम कर रहे हैं उस पर डिपेंडेंट होता है। तो कोई भी वेस्ट जिसमें कंटामिनेंट्स अलाउेबल लिमिट से ज़्यादा होगा उसे हम as an hazardous waste consider करेंगे। तो ये फोर कैरेक्टरिस्टिक्स थे हजार्डस वेस्ट के। आगे हम बात करते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ हजार्डस वेस्ट की। कुछ ऐसे वेस्ट और सब्सटेंस हैं जिन्हें हजार्डस कैटेगरी में रखा जाता है। फर्स्ट है रेडियो एक्टिव सब्सटेंस, मतलब कि वैसे सब्सटेंस जो रेडिएशन एमिट करते हैं, और रेडिएशन किसी चीज़ से निकलता है in form of rays, alpha, beta, gamma rays में रेडिएशन एमिट होता है, और ये रेडिएशन जब लिविंग ऑर्गेनिज्म के कांटेक्ट में आते हैं तो उन्हें डैमेज पहुंचा सकते हैं। और ऐसे सब्सटेंस पर स्पेशल कंसर्न, मतलब कि विशेषकर ध्यान इसलिए भी दिया जाता है क्योंकि ये बहुत ही लॉन्ग पीरियड तक रेडिएशन को एमिट करते रहते हैं। जैसे यूरेनियम यू टू थ्री फाइव जो न्यूक्लियर रिएक्टर में यूज़ होता है, इसका, इसका हाफ लाइफ होता है 700 मिलियन ईयर। सिर्फ हाफ लाइफ 700 मिलियन ईयर है, तो इसका कंप्लीट जो साइकिल होगा वो इससे कहीं ज़्यादा ज़्यादा होगा। और रेडिएशन को हम लोग मेज़र करते हैं हाफ लाइफ में, ये चीज़ बता चुके हैं। तो जितने भी रेडियो एक्टिव सब्सटेंस हैं जैसे यूरेनियम, प्लूटोनियम, इन सारे को हम लोग as an hazardous waste consider करेंगे। सेकंड है बायोमेडिकल वेस्ट। बायोमेडिकल वेस्ट का प्राइमरी सोर्स होता है रिसर्च लैबोरेटरीज। जैसे कि अभी कोविड फैला है तो वो चाइना के वुहान लैब से फैला था, ये हम लोग को पता है। और ऐसे वेस्ट जब लिविंग ऑर्गेनिज्म के कांटेक्ट में आते हैं तो वे उन्हें बहुत ही जल्दी इन्फेक्ट कर सकते हैं, साथ ही इनमें बहुत ज़्यादा टॉक्सिन्स प्रोड्यूस करने की कैपेबिलिटी होती है। तो जितने भी बायोमेडिकल वेस्ट होंगे उनको हम लोग कंसीडर करेंगे as an hazardous biochemical waste. Next है केमिकल्स। बहुत सारे केमिकल्स हैं जिन्हें हम लोग as an hazardous waste consider करते हैं, और जो मोस्ट डेंजरस केमिकल्स हैं जिन्हें हम हजार्डस वेस्ट में कैटेगराइज करते हैं उसमें है inorganic metals, flammables, acid and base, synthetic organics, explosive. तो ये सारे केमिकल वेस्ट जब लिविंग ऑर्गेनिज्म के कांटेक्ट में आएंगे तो वो उन्हें इन्फेक्ट करेंगे और उनके लिए एज एन टॉक्सिक वर्क करेंगे और और ये लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए लीथल हो सकता है, मतलब मृत्यु का कारण बन सकता है। और ये जितने भी केमिकल वेस्ट हैं ये हाईली टॉक्सिक होते हैं सभी तरह के लाइफ फॉर्म के लिए, जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं उनके लिए। और ये सारे हजार्डस वेस्ट अगर वेस्ट स्ट्रीम में एक थ्रेशोल्ड लेवल से ज़्यादा होंगे, मतलब एक अलाउेबल लिमिट से ज़्यादा होंगे, तो हम वेस्ट को as an hazardous waste consider करेंगे। इसमें और भी है फ्लेमेबल वेस्ट, मतलब कि जो सारे वेस्ट ज्वलनशील होते हैं उसे भी हम लोग as an hazardous waste consider करेंगे। साथ ही एक्सप्लोसिव है, जैसे ऑर्डिनेंस फैक्ट्री है, मतलब जहाँ गोला बारूद बनता है, वैसे फैक्ट्रीज से जो वेस्ट जनरेट होते हैं उसे भी हम लोग as an hazardous waste consider करेंगे। और ऐसे हजार्डस वेस्ट के स्टोरेज, डिस्पोजल और कलेक्शन में विशेष ध्यान दिया जाता है, स्पेशल कंसर्न में रखा जाता है। और ये वेस्ट किसी भी फॉर्म में हो सकते हैं, लिक्विड हो सकते हैं, गैसेज हो सकते हैं और सॉलिड हो सकते हैं। अब बात करते हैं सोर्सेज ऑफ हजार्डस वेस्ट, कहाँ से जनरेट होता है हजार्डस वेस्ट। तो hazardous waste mainly by product है इंडस्ट्रियल, डोमेस्टिक और हेल्थ केयर एक्टिविटीज़ का। मतलब कि हजार्डस वेस्ट मेनली जनरेट होता है इंडस्ट्रियल मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस के दरमियान, डोमेस्टिक एक्टिविटीज़ के दरमियान, कॉमर्शियल एक्टिविटीज़ के दरमियान और हेल्थ केयर एक्टिविटीज़ के दरमियान। तो जैसे जैसे इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट होते जा रहा है वैसे वैसे हजार्डस वेस्ट जनरेशन जो है वो बढ़ता जा रहा है हमारा। और मैक्सिमम जो हजार्डस वेस्ट जनरेट होता है वो किसी भी प्रोडक्ट के मैन्युफैक्चरिंग के दरमियान जनरेट होता है। हजार्डस वेस्ट के मेन सोर्स हैं industries, institutional establishment, research lab, mining sites, mineral processing site, agriculture facilities और बहुत ही कम मात्रा में नेचुरल इन्वायरमेंट, मतलब नेचर से भी थोड़ा बहुत हजार्डस वेस्ट जनरेट होता है। हजार्डस वेस्ट तीनों फॉर्म में हो सकता है, मतलब सॉलिड, लिक्विड, गैस। वे सारे वेस्ट जो हजार्डस वेस्ट के डेफिनेशन में फिट होते हैं उसे हम रिगार्ड करेंगे एज एन हजार्डस वेस्ट। कुछ मेजर हजार्डस वेस्ट सोर्सेज को हम आगे डिस्कस कर लेते हैं। तो फर्स्ट है agricultural land and agro industry. Agricultural land हो गया जहाँ पे हम लोग खेती करते हैं, और एग्रो इंडस्ट्रीज़ हो गया जहाँ पे एग्रीकल्चर से रिलेटेड प्रोडक्ट को बनाया जाता है। तो ये जितने भी एग्रीकल्चरल लैंड है और एग्रो इंडस्ट्रीज़ हैं वहाँ यूज़ होता है पेस्टिसाइड्स, फर्टिलाइज़र्स और बहुत सारे हजार्डस वेटनरी प्रोडक्ट, मतलब कि पशुपालन के दरमियान जो भी वेटनरी प्रोडक्ट यूज़ किया जाता है वो। और जितने भी फार्म्स होते हैं वे होते हैं ऐसे वेस्ट के मेजर सोर्स। एग्रो केमिकल्स मतलब एग्रीकल्चर में यूज़ होने वाले केमिकल्स अगर इन्वायरमेंट में लीच कर जाएं स्टोरेज प्रोसेस के दरमियान तो उससे इन्वायरमेंट को और साथ ही साथ लिविंग ऑर्गेनिज्म को डैमेज पहुंच सकता है। तो ये फर्स्ट मेजर सोर्स था agricultural land and agro industry. Second है डोमेस्टिक वेस्ट, यानी हमारे घर से प्रोड्यूस होने वाले वेस्ट। हमारे घर से भी बहुत सारे हजार्डस वेस्ट प्रोड्यूस होते हैं, जैसे कि batteries, dry cells, furniture polish में यूज़ किए जाने वाले product, wood preservatives, stain removers, paint thinner, rat poison, herbicides, pesticides, mosquito repellents, paints, disinfectants और फ्यूल्स जैसे केरोसिन और भी बहुत सारे ऑटोमोटिव प्रोडक्ट मतलब ऑटोमोबाइल में यूज़ होने वाले प्रोडक्ट। इन सारे प्रोडक्ट्स के स्टोरेज, यूज़ और डिस्पोजल के दरमियान हजार्ड क्रिएट हो सकता है। सो हम लोग इन सभी को कैटेगराइज करेंगे एज एन हजार्डस प्रोडक्ट। साथ ही माइंस और मिनरल प्रोसेसिंग साइट्स जितने भी है वहाँ से भी हजार्डस प्रोडक्ट जनरेट होता है, क्योंकि जितने भी माइनिंग और मिनरल प्रोसेसिंग साइट्स हैं वहाँ पे अगर हम किसी चीज़ का माइन कर रहे हैं या किसी मिनरल को प्रोसेस कर रहे हैं तो वहाँ पर बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स जनरेट हो सकते हैं जो हजार्ड क्रिएट कर सकते हैं। हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ से भी हजार्डस प्रोडक्ट जनरेट होता है, जैसे कि पैथोलॉजिकल वेस्ट हो गया, ह्यूमन ब्लड हो गया, कंटामिनेटेड नीडल्स हो गया। इन सारों को हम इन सारे को हम as an hazardous waste categorize करेंगे। और ये सारे जनरेट कहाँ से होते हैं? डेंटिस्ट के यहाँ से, वेटनरी क्लिनिक के यहाँ से, होम हेल्थ केयर से, ब्लड बैंक से, हॉस्पिटल से, क्लिनिक से और मेडिकल लेबोरेटरीज से। बहुत सारे कमर्शियल वेस्ट को भी एज एन हम हजार्डस वेस्ट ट्रीट करते हैं, जैसे गैसोलीन स्टेशन से जनरेट होने वाला वेस्ट, ड्राई क्लीनर्स से जनरेट होने वाला वेस्ट, ऑटोमोबाइल रिपेयर शॉप से जनरेट होने वाला वेस्ट, इन सारे को हम as an hazardous waste treat करेंगे। बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस से भी जनरेट होता है हजार्डस वेस्ट। इसमें मेनली इंक्लूडेड होता है इसमें मेनली इंक्लूडेड होता है जितने भी रिसर्च लैब्स हैं वो, रिसर्च सेंटर्स हैं वो, और मिलिट्री इंस्टॉलेशंस जितने हैं वहाँ से जो जनरेट होता है वेस्ट, उसे हम लोग as an institutional hazardous waste में कंसिडर करेंगे। बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ भी है जिससे हजार्डस वेस्ट क्रिएट होता है, जैसे पेट्रोलियम इंडस्ट्री है, वहाँ से फ्यूल और टार निकलता है और बहुत सारे इम्प्योर केमिकल्स निकलते हैं जिसे हम as an hazardous waste consider करते हैं, जैसे फिनॉल, साइनाइड्स और स्लज, ये सभी हजार्डस वेस्ट हैं। और सॉलिड वेस्ट डिस्पोजल साइट से भी हजार्डस वेस्ट जनरेट होता है, क्योंकि म्यूनिसिपल सॉलिड वेस्ट में प्रॉपरली सेपरेट नहीं किया जाता है हजार्डस वेस्ट को, तो जो हजार्डस वेस्ट हैं वो सॉलिड वेस्ट डिस्पोजल साइट तक पहुंच जाते हैं जो कि हजार्ड क्रिएट कर सकते हैं। अभी तक हम बात कर चुके हैं वेस्ट को कैसे कैटेगराइज किया गया है, वेस्ट के क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं और वेस्ट के सोर्स क्या हैं, हजार्डस वेस्ट के सोर्स क्या हैं। अब हम बात करते हैं हजार्डस वेस्ट को हम लोग कैसे स्टोर करते हैं और कैसे कलेक्ट करते हैं। पहले देखते हैं कि हजार्डस वेस्ट को कैसे स्टोर किया जाता है। जनरली वेस्ट को ऑन साइट स्टोर किया जाता है, मतलब जहाँ से वेस्ट जनरेट हो रहा है वहीं पर स्टोर किया जाता है। और जब वेस्ट लार्ज क्वांटिटी में जनरेट होता है तो वहाँ पर स्पेशल फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करवाया जाता है सफिशिएंट कैपेसिटी के साथ, ताकि वेस्ट को बहुत दिनों तक, मतलब सेवरल डेज तक हम लोग स्टोर कर पाएँ।
और जहाँ पर काफ़ी लो अमाउंट में, स्मॉल अमाउंट में हज़ार्डस वेस्ट जनरेट होता है, वहाँ पर वेस्ट को कंटेनर में लिमिटेड क्वांटिटी में हम अलग से एक कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं। जैसे कि जो कोरोसिव एसिड होते हैं, कॉस्टिक सॉल्यूशन होते हैं, उन्हें स्टोर किया जाता है फाइबर ग्लास में या ग्लास लाइन कंटेनर्स में, जिससे क्योंकि अगर ऐसे वेस्ट को मेटल में कंटेन किया जाएगा तो मेटल करोड हो सकता है। साथ ही हमें ये ध्यान देना चाहिए कि हज़ार्डस वेस्ट को सेम कंटेनर में नहीं रखा जाए जिसमें जनरल जो वेस्ट है, जो सारे वेस्ट हैं वहाँ रखा जाए। हज़ार्डस वेस्ट के लिए अलग कंटेनर होना चाहिए। टिपिकली जो ड्रम यूज़ किए जाते हैं जिनमें हज़ार्डस वेस्ट को स्टोर किया जाता है वह है light gauge close head drum और light haze open head drum. और जो वेस्ट जनरेटर हैं, जहाँ से वेस्ट जनरेट हो रहा है, उनका पर्पस होता है वेस्ट को कलेक्ट करके हज़ार्डस वेस्ट के ट्रीटमेंट और डिस्पोजल साइट तक हज़ार्डस वेस्ट को डिलीवर करना। तो जो कलेक्शन व्हीकल्स होते हैं जहाँ पर वेस्ट को लोड किया जाता है, उसमें ये दो मेथड यूज़ किया जाता है। पहले तो वेस्ट को जो है या तो ड्रेन कर दिया जाता है या फिर पंप कर दिया जाता है कलेक्शन व्हीकल में, या फिर अगर सील्ड ड्रम में है वेस्ट या फिर सील्ड कंटेनर में है तो वेस्ट को हाथ से या मैकेनिकली ट्रक्स पर लोड कर दिया जाता है। हज़ार्डस वेस्ट के कलेक्शन के दरमियान भी हमें कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ता है। सबसे पहले तो हमें वेस्ट को प्रॉपरली हैंडल करना पड़ता है और वेस्ट को सेपरेट करना पड़ता है, और उसके बाद उस वेस्ट को प्लेस करना पड़ता है स्टोरेज कंटेनर्स में आफ्टर कलेक्शन। तो जितनी भी बड़ी कंपनियां होती है वहाँ एक जगह प्रॉपरली होता है हज़ार्डस वेस्ट कलेक्शन साइट बनाया जाता है, तो वो भी इसमें इंक्लूडेड होगा। जैसे मान लो एक जगह हज़ार्डस वेस्ट जनरेट होता है तो इस जगह से यहाँ तक जो हज़ार्डस वेस्ट को ट्रांसपोर्ट किया जाएगा यानी मूवमेंट किया जाएगा हज़ार्डस वेस्ट का, उसका भी ध्यान रखा जाएगा। साथ ही ये भी ध्यान रखा जाएगा कि डिफरेंट जो वेस्ट हैं उन्हें सेपरेट ठीक से किया जाए, सारे वेस्ट को एक में मिक्स न कर दिया जाए। अब देखते हैं कि हज़ार्डस वेस्ट को कंट्रोल कैसे किया जाता है। तो मेनली फाइव जनरेटर्स हैं हज़ार्डस वेस्ट के। पहला है प्राइमरी जनरेटर, उसके बाद ट्रांसपोर्टर, उसके बाद वेस्ट स्टोरेज, ट्रीटमेंट और डिस्पोजल फैसिलिटीज़। तो अगर हम इन पांच पॉइंट्स पर विशेष ध्यान दें तो हज़ार्डस वेस्ट के जनरेशन को कम किया जा सकता है। फर्स्ट है प्राइमरी जनरेटर। तो अगर प्राइमरी जनरेटर ये इंश्योर करे कि जो हज़ार्डस वेस्ट जनरेट हो रहा है उसे कम किया जा सके, अगर वो उसे कम कर पाए तो हमारा हज़ार्डस वेस्ट जो है कम जनरेट होगा। उसके बाद जो ट्रांसपोर्टर है, जो वेस्ट को ट्रांसपोर्ट करता है, अगर वो उसमें लापरवाही ना बरते, स्टोर वेस्ट के स्टोरेज में लापरवाही ना बरती जाए और वेस्ट के ट्रीटमेंट और डिस्पोजल फैसिलिटीज़ में लापरवाही नहीं बरती जाए, तो हज़ार्डस वेस्ट के जनरेशन को बहुत हद तक कम किया जा सकता है या फिर कंट्रोल किया जा सकता है। और जितने भी प्रोड्यूसर्स हैं और रिसिपिएंट्स हैं, मतलब जो रिसीव कर रहे हैं, उन्हें एक स्टैंडर्ड ऑपरेटिव प्रोसीड्यूर फॉलो करना चाहिए ताकि जो वेस्ट जनरेशन है वो मैनेज हो सके और और जो एग्जिस्टिंग लॉ है waste management का और वेस्ट रेगुलेशन है उसे फॉलो किया जा सके और वेस्ट जनरेशन को कम किया जा सके। तो आज के इस लेक्चर को यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो पसंद आया तो हमें subscribe करें। Thanks.